हेलो एवरीवन तो चलिए आज बनाते हैं सेव मम्रा जो जटपट से बनके रेडी हो जाते हैं और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छे रहते हैं तो सेव मम्रा बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए मम्रा जो हमें मार्केट में तयार मिल जाते हैं जैसे ही तेल गरम होा हम इसमे एड कर देंगे मूम्प्ली के दाने और ये जो मूम्प्ली के दाने हैं इनको हम 2 मिनट तक तेल में फ्राई कर लेंगे तेल में मूफली के दाने फ्राई करेंगे और इसके बाद में हम एड़ करेंगे इसमें कड़ी नीमडी के पत्ते जो फ्लेवर को और बढ़ा देता है तो यहाँ पे हमने कड़ी नीमडी के पत्ते एड़ किये जब तक हो तब तक ताजी कड़ी नीमडी के पत्ते हमें एड़ करने चाहिए अब इसमें हम एड़ कर देंगे लसन और हरी मिर्च की पैस्ट क्योंकि हमें बनाना है चटपटा मम्रा तो इसके लिए मीर्ची तो चाहिए ही तो मीर्ची एड़ कर दी, लस्सन एड़ कर दिया अब इसमें हमें एड़ कर देते हैं थोड़ी सी हल्दी और नमक जिसके भी ना चमक नहीं होती है तो बस अच्छे से मसाला बना लिया हमने लिए जो मम्रा वह उब इसमें एड़ कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके इन्हें जब तक ये कड़क नहीं हो जाते क्योंकि कभी-कभी मम्रा हमें मार्केट में मिलते तो हुआ लगी होई होती है मम्रों के तो बस गरम करने से वो एकदम कड़क हो जाते हैं और यह देखिए फटा-फट से पांच ही मिनट में यहाँ पे सेव मम्रा बनके हो गए रेडी हमने मम्रा ले लिए और उपर से हम इसमें डाल देंगे जो बारी शेम आती है वो तो बन गई ना फटा-पट से सेव म मम्रा बिल्कुल भी इसमें टाइम नहीं लगता है और जट-पट से बन जाते हैं और बड़े बुढों बच्चों सबको बहुत ही पसंद आते हैं आप जरूर ट्राई करना